आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं बहुत ही पांच मज़ेदार टिप्स और ट्रिक्स जिनकी हेल्प से आप बहुत ही डिफरेंट तरीके से काजल को वियर कर सकते हैं और बहुत ही ब्यूटिफुल लुक क्रिएट कर सकते हैं इस तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि मैं इसमें आपको देने वाले हूं बहुत अच्छी टिप्स जनकी हेल्प से आप पांच डिफरेंट तरीके से डिफरेंट वे में काजल कैसे अपलाई कर सकते हैं और भी ब्यूटिफुल लुक क्रिएट कर सकते हैं अबिगुद जरूर देखिए आए होफ यह वीडियो आपको बहुत पसनाएगा सो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा चलिया आज की वीडियो का स्टाट करते हैं सबसे पहले काजल एपलाई करने के लिए आपको चाहिए काजल कोई भी आप अपना फेवरेट काजल स्टीक ले सकते हैं मैंने यहां पर लिया है लोटस का इंटेंज कोल काजल यह बहुत ही प्यारा काजल है यह डबल राउंड रेपल काजल है जितना आपको चाहिए उतना आप निकाल सकते हैं पहला जो तरीका है काजल अपलाई करने का वो यह कि आपको अपनी लोवर वाटर लाइन में हाफ आफ काजल लगाना है यानि कि आपको पूरा आगे से लेकर पीछे तक नहीं लगाना है आपको पीछे से लेकर मिड तक लोवर वाटर लाइन में आपको काजल अपलाई करना है देखिए मैं किस तरह से वीडियो में क कर दीजी यह देखिए पूरा काजल यानि के आपको पूरी लोवर वाटर लाइन पर काजल लगाना है यह था हमारा सेकंड तरीका बहुत ही अमेजिंग काजल आप लगा सकते हैं तो यह देखिए कितना सुंदर लग रहा है थर्ड तरीके में आपको simple सा सिर्फ wing create करना है four finger की help से आप थोड़ा सा उपर push कीजिए और काजल से एक बहुत ही प्यारा सा wing यानी line create कीजिए देखे कितना simple है बहुत ही आसान तरीका है ये हमारा wing liner ready हो गया बहुत ही प्यारा look आपका लगेगा फोर्थ तरीके में आपको अपनी जो upper eyelid है उसके उपर काजल लगाना है वीडियो में आप देखी मैं किस तरह से लगा रही हूँ तो ये था हमारा चोथा तरीका काजल लगाने का फिफ तरीके में आपको काजल को अपनी lower eyelid पे लगाना है देखी वीडियो में मैं कैसे लगा रही हूँ तो ये था फिफ तरीका बहुत ही सिंपल सा बैस चेर ओलसो और कोमेंट डाउन बिलोव रियली मेंस अलोग तो मी थैंक यू, थैंक्स पर वोचिंग, बाबाई, टेक केर